Congress के जो extremist leader थे वो गुस्सा हो जाते हैं और बाद इतनी बढ़ जाती है कि उसी session के बीच में दोनों group एक दूसरे के ऊपर table chair फेकते हैं और एक दूसरे को जूता फेक के मारते हैं और उसी particular time पे पुलिस को भी बुलाना पड़ जाता है और ये बाद इतनी जादा बढ़ जाती है कि यहां से ही जो दो group थे split हो जाते हैं Year 1907 में Congress का session होना था इस बार Congress के जो extremist leader थे वो सोच रहे थे कि उनके group का कोई बंदा president बनेगा तो ये लोग थोड़ा अपने हिसाब से चीज़े बनाएंगे और क्योंकि अगर सूरत में session होता तो moderates जो थे उनके president बनने के chances जादा होते इसलिए सूरत में रख दिया जाता है और फिर इसके बाद voting होती है और moderates का जो group था उनका ही leader बनता है